Everyone good evening, good evening सबको गुड इवनिंग। तो प्रीवियस क्लास में हम लोग uh, अच्छा खासा टॉपिक कवर कर चुके थे। चैप्टर आपका चल रहा था एक्सप्लोजन इन माइंस, ये चैप्टर चल रहा था। एक सेकंड मैं देख लेता हूँ रिकॉर्डिंग ऑन है, uh, सब कुछ सही है, ठीक। <clears throat> एक्सप्लोजन इन माइंस ये चैप्टर को हम लोग पढ़ रहे थे। तो इसमें बहुत सारा ऐसा पॉइंट है जो हिडन है, आप पढ़ेंगे धीरे धीरे तभी आपको समझ में आएगा। और इन्हीं पॉइंट को देखते हुए हम लोग धीरे धीरे इसको आगे बढ़ा रहे थे। तो बहुत सारा क्वेश्चन भी हम प्रीवियस क्लास में पूछे थे आप लोगों से, आप आंसर भी दिए होंगे कैम्प कमेंट में, कुछ कुछ दे रहे हैं कमेंट में आंसर। अगर अनलिस्टेड वीडियो होता है तो कमेंट शो नहीं करता, मैं देख लेता हूँ। बाकी फायर डैम एक्सप्लोजन का कैसे क्या क्या होता है पूरा डिटेल में एक एक चीज़ को हम समझाए थे प्रीवियस क्लास में। तो अब हम लोग उसके आगे जाते हैं, डस्ट उसके आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए, कभी भी क्वेश्चन पूछ सकता हूँ तो पूरा दिमाग को शार्प रखिएगा। अब हम लोग आते हैं डस्ट प्लान। तो देखिए ऐसा है कि एक्सप्लोजन, एक्सप्लोजन हो सकता है तीन तरीके का, हम आपको बताए थे। पहला था फायर डैम्प एक्सप्लोजन, जो मेजरली जो अलग रखा जा सकता है। दूसरा है कोल्ड डस्ट एक्सप्लोजन, और तीसरा था आपका water gas explosion. Water gas explosion बहुत रेयर है इस कंट्री में, तो इसको तो काट दो। बच गया फायर डैम्प और cold dust. Fire damp explosion होता है तब भी कोल्ड डस्ट एक्सप्लोजन होने का खतरा है, और अगर फायर डैम्प एक्सप्लोजन नहीं होता है, कोल्ड डस्ट एक्सप्लोजन अकेले होता है तो डेंजर तो है ही। तो कोल्ड डस्ट एक्सप्लोजन होता क्यों है सर? क्योंकि कोल का मात्रा बहुत ज़्यादा होता है, कोल्ड डस्ट बहुत महीन होता है। प्रीवियस क्लास में पूरा डिटेल में बताए थे क्या क्या प्रिकॉशन, क्या क्या कंडीशन होता है कोल्ड डस्ट एक्सप्लोजन होने का, कितना ग्राम होना चाहिए एटमॉस्फेयर में, कितना ग्राम होना चाहिए किसी सरफेस में, पूरा डिटेल में समझाते थे। तो भैया ये जो कोल्ड डस्ट है, इस डस्ट को मेंटेन किया जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए? किया जाना चाहिए। तो डस्ट को मेंटेन करने का तरीका हम बताए थे आपको, वाटर का स्प्रे कर सकते हैं आप या स्टोन डस्ट का छिड़काव कर सकते हैं। लेकिन इसी कोल्ड डस्ट का सैंपल भी बीच-बीच में लेना ज़रूरी होता है, बीच-बीच में इसका सैंपल लेना ज़रूरी होता है। लैब में हम उसका एनालिसिस कराते हैं सैंपल का। क्यों भाई ऐसा क्यों? सैंपल लेके हम क्या करेंगे सर? वो कोयले ना है, कोल डस्ट है। तो देखिए ऐसा है कि कोल डस्ट को हम बीच-बीच में सैंपल लेते हैं और सैंपल लेने के बाद उसमें देखते हैं कि क्या-क्या कंटेंट है। बहुत सारा बीमारी है माइंस में जो डस्ट के कारण होता है, ठीक है, बहुत सारा बीमारी है। जैसे कुछ ऑक्यूपेशनल हेल्थ डिजीज़ के बारे में आपको बताते हैं, ठीक। देखिए ऐसा है कि जो डिजीज़ है ना sir, disease D I S E A S E S होना चाहिए डिजीज़। डिजीज़ आपका जनरली माइनिंग सेक्टर में दो प्रकार के होते हैं। एक होते हैं ऑक्यूपेशनल डिजीज़ ऑक्यूपेशनल डिजीज स्पेलिंग पर मत जाइएगा। और दूसरा होता है गैजेटेड डिजीज, जिसको हम लोग नोटिफाइड डिजीज भी कहते हैं, ठीक है। नोटिफाइड डिजीज में आठ बीमारी को रखा गया है, लेकिन ये आठों बीमारी पहले कभी ना कभी ऑक्यूपेशनल डिजीज के अंदर में ही आता था। ऑक्यूपेशनल डिजीज बहुत सारा है, धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। ऑक्यूपेशनल डिजीज क्या होता है, जैसे मान लीजिए आप कम लाइट में काम कर रहे हैं, आपका ऐसा काम है कि आपको कम लाइट में करना पड़ेगा, तो धीरे धीरे आपका आँख में चौंधियापन आ जाएगा, आपको नेस्टागमस नाम का बीमारी हो जाएगा, तो वो एक ऑक्यूपेशनल डिजीज है। इसी तरह से अगर मान लीजिए वो आदमी, समझाते हैं आपको, बहुत सारा ऑक्यूपेशनल डिजीज है, हालांकि बीमारी वाला चैप, जो चैप्टर हुआ है चैप्टर नंबर नाइन वो पढ़ाएंगे हम आगे। अभी हम फिलहाल आपको बताते हैं डस्ट से बड़ी सारा बीमारी होता है, एक दो बीमारी नहीं है, बहुत सारा बीमारी डस्ट से होता है। दो चार को जो मेजर है जो आप जानते होंगे मेजर, ठीक है, लेकिन हम आपको माइनर बीमारी के बारे में भी थोड़ा सा बताते हैं, हल्का आइडिया रखिए, कोई ज़रूरी नहीं कि पूरा पूरा आइडिया रखिए, ठीक है। जनरली एक बीमारी है सिलिकोसिस, सिलिकोसिस ये बीमारी सिलिका का डस्ट से होता है, ठीक है। इसके बाद एक बीमारी सिलिका या क्वार्ट्ज का से होता है। दूसरा एक बीमारी आता है सिड्रोसिस, हाँ सिड्रोसिस। सिड्रोसिस क्या होता है सर, ये आयरन ऑक्साइड का डस्ट से होता है। किसका डस्ट से होता है? आयरन ऑक्साइड का। ये किसका होता है? सिलिका या फिर क्वार्ट्ज का डस्ट से होता है। इसी तरह से एक और बीमारी है आपका बेरियोलॉसिस, उच्चारण थोड़ा ख़राब है भैया, हम अंग्रेजी मीडियम में नहीं पढ़े, हिंदी मीडियम में पढ़े, थोड़ा अंग्रेजी का दिक्कत है तो समझ जाइएगा, है ना। बेरिलियोसिस, बेरिलियोसिस जो एक बीमारी है ये आपका बेसिकली कुछ फ्यूम्स होते हैं, कुछ धुएं निकलते हैं कुछ मेटल माइंस में, ठीक है, बेरिलियम का, तो उससे होता है। एक और बीमारी होता है एस्बेस्टोसिस, एस्बेस्टोसिस, एस्बेस्टोसिस जो है एस्बेस्टस का धो ऐसे निकलता है, या फिर सिलिकेट जो होते हैं, सिलिकेट्स, सिलिकेट्स का, या फिर मैग्नीशियम का, मैग्नीशियम का, इन चीज़ों का जो डस्ट है उससे निकलता है, तो हम लोग इसको एस्बेस्टोसिस बोलते हैं, ठीक है। तो कुछ ऐसा एक और भी बीमारी है निम्नोकोनोसिस, ठीक है, निम्नोकोनोसिस, निम्नोकोनोसिस क्या है, कोल डस्ट से जो निकलता है उससे होता है, ठीक। अब मेरी बातों को समझिएगा जो मैं क्या कहना चाहता हूँ। देखिए कोल डस्ट जो होता है ना, वो अगर एंथ्रासाइट है, अगर एंथ्रासाइट है तो इससे डस्ट थोड़ा सा कम निकलता है, है ना, डस्ट थोड़ा सा कम निकलता है और इससे बीमारी का चांसेस थोड़ा सा और कम होता है। बिटुमिनस कोयला है तो इसका थोड़ा सा ज़्यादा होता है एंथ्रासाइट की तुलना में बीमारी के चांसेस, और इससे जो डस्ट निकलते हैं वो थोड़ा सा ज़्यादा खतरनाक होते हैं। अगर लिग्नाइट कोयला है भाई साहब तो, तो फिर गए आप, तो गए आप नहीं, मतलब लिग्नाइट कोयला है तो इसमें बहुत ज़्यादा खतरा है, इसमें डस्ट बहुत ज़्यादा निकलता है और डस्ट बड़ा खतरनाक होता है क्योंकि डस्ट में पायराइट होता है। पायराइट के बारे में बताए थे हम, H two S O four बनता है, सल्फ्यूरिक एसिड। तो कहने का मतलब ये हो गया कि कोल डस्ट जो बनेगा वो खतरनाक होगा नहीं होगा, ये सबको जानने के लिए भैया हमको सैंपल तो लेना पड़ेगा ना, कि कोल डस्ट का सैंपल लेना पड़ेगा, उसमें देखना पड़ेगा कौन कौन सा कंटेंट आ रहा है। कहीं ऐसा तो नहीं कि कोल डस्ट के साथ साथ सिलिका का पत्थर है ऊपर में, नीचे चट्टान है, ठीक है। तो वो सब सब चीज़ का जांच करना जरूरी होता है। बाकी वोलेटाइल मैटर ये वो लंपन बहुत की जांच किया जाता है, क्योंकि इतना सारा बीमारी तो हम आपको गिना दिए ना, सिलिकोसिस गिना दिए, सिड्रोसिस, बेरिलोसिस है, एस्बेस्टोसिस है, न्यूमोकोनोसिस, ये सब तो खाली डस्ट वाला बीमारी है। इतना इतना बीमारी है माइनिंग में, है ना। माइनिंग में आप लोग सोचते हैं बहुत पैसा है, है कोल इंडिया में काम कीजिएगा पैंतालीस हज़ार माइनिंग सरदार का स्टार्टिंग सैलरी है, ऐसा बोला जाता है, लेकिन इतना बीमारी है वो कोई नहीं बताएगा आपको, है ना। ऑक्यूपेशनल डिजीज़ अगर हम दो खोल के देखेंगे तो अभी शायद बयालीस या तियालीस बीमारी खाली ऑक्यूपेशनल डिजीज़ है, मतलब बयालीस से तियालीस बीमारी सिर्फ माइंस में काम करने से, अलग अलग जगह पे अलग अलग सिचुएशन पे काम करने से बीमारी होता है। सोचिए, तो इतना बीमारी से लड़ रहे हैं आप हर रोज़, इसमें से बेसिकली क्या होता है, अगर पीएमई हो रहा है टाइम पे तो कई बार पकड़ में ही नहीं आता, क्योंकि डॉक्टर लोग पीएमई कैसा करता है, बेसिक चीज़ जांच लेता है बस, बाकी छोड़ देता है, उतना डिटेल में करता नहीं है। ब्लड का सैंपल लेता है ना, उसको बेसिन में फेंक देता है, ऐसा होता है, ठीक है। तो अगर पीएमई रेगुलर बेसिस पे किया जाए और सही तरीके से किया जाए तो बहुत सारा बीमारी पकड़ में आ जाता है टाइम के साथ में, लेकिन कुछ चीज़ को इग्नोर भी कर दिया जाता है, है ना, तो नहीं होना चाहिए, ठीक है। बाकी कोई नहीं, चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग टॉपिक पे आते हैं। तो यहाँ पे कुछ पॉइंट लिखा हुआ है सी एम आर दो एक सौ तेईस ए में, ठीक है। तो अभी एक सौ तेईस ए तो रहा नहीं, नाइनटीन फिफ्टी सेवन का था। अभी क्या आ गया सर, अभी आ गया है रेगुलेशन नंबर 144। ये जो था ये रेगुलेशन नंबर 144 में दिया होगा। रेगुलेशन नंबर 144 144 में दिया हुआ है execution of measure for dust control, dust नियंत्रण के उपाय करना, डस्ट नियंत्रण का क्या क्या उपाय है, डस्ट को हम कैसे कंट्रोल करेंगे, इसके बारे में रेगुलेशन नंबर 144 में दिया हुआ है। और उसमें जो डाटा है कहा गया है कि एक डस्ट प्लान बनाएंगे, ठीक है, कहाँ कहाँ से डस्ट निकल रहा है, है ना, किस किस जगह पर्टिकुलर डस्ट निकलता है बहुत ज़्यादा मात्रा में, कहाँ कितना मात्रा में है, कहाँ कम मात्रा में है, कितना माइक्रोन है डस्ट का, पार्टिकल का फाइननेस कितना है, है ना, कितना माइक्रोन का डस्ट है, कितना मेस का डस्ट है, ये सब चीज़ हम लोग डस्ट प्लान में दर्शाते हैं। ये जो डस्ट प्लान होता है यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है वन इस टू चौबीस सौ रेशियो में बनाया जाता है, लेकिन ये गलत है। डीजे देशमुख साहब को हम गलत कह रहे हैं इसलिए क्योंकि ये 1957 के हिसाब से बनाया गया था और ये सही भी है 1957 के हिसाब से, लेकिन 2017 में इसको चेंज कर दिया गया है। रेगुलेशन नंबर 144 आप पढ़िएगा, 144 का पॉइंट नंबर पहला अगर पढ़िएगा तो उसमें क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि डस्ट प्लान जो बनाया जाएगा वो दो हज़ार एच टू वन रेशियो में बनाया जाएगा, दो हज़ार एच टू वन रेशियो में डस्ट प्लान बनाया जाएगा, ठीक है।
बाकी यहाँ पे जो पॉइंट लिखे हैं उसको मैं सारांश करके आपको समझा देता हूँ। रेगुलेशन नंबर 144 वाला सारा पॉइंट है। इसमें बोला गया है कि हम लोग डस्ट प्लान बनाएंगे, दो हज़ार इस टू एक रेशियो पे बनाएंगे, कुछ अलग-अलग रंग का प्रयोग करेंगे, विशेष चीज़ को हम इंडिकेट करेंगे, स्पेशल कुछ ऐसा फीचर है, कहाँ पे पानी छींटना है, कहाँ पे पानी नहीं छींटना है, ठीक है, तो वो सब हम लोग दिखाएंगे उसमें। उसके बाद हम हर भाग को कुछ ऐसा सेक्शन में बांट देंगे कि 24 घंटा में कहाँ पानी का छिड़काव करना है, 7 दिन में कहाँ करना है, 30 दिन में कहाँ करना है, 3 महीना में कहाँ करना है। पानी का छिड़काव या स्टोन डस्टिंग, दोनों दोनों डस्ट कंट्रोल का उपाय में ही आता है, ठीक है, है ना। और बीच बीच में हम लोग क्या करेंगे, कहीं कहीं पे नोटिस बोर्ड लगा देंगे अगर ज़रूरी होगा तो, ठीक है। जो ऑलरेडी गीला है उसको भी हम लोग उसमें दर्शाएंगे। ये सब चीज़ उसमें दिया हुआ है। बाकी जो पॉइंट था वो प्रीवियस क्लास में बता दिए थे, पचहत्तर percent volatile matter, eighty five percent volatile matter, ठीक है। नहीं देखे हैं, क्लास नहीं कर रहे हैं रेगुलरली, कुछ लोग नहीं कर पा रहे, सोच रहे कि एक ही बार बैठेंगे हफ्ता भर में निपटा देंगे और बर्डन बढ़ जाएगा दोस्त, बर्डन बढ़ जाएगा। एक घंटा का टाइम लगता है, निकालिए, आराम से बैठ जाइए। वीडियो लेक्चर का आपके पास सुविधा होगी, आप थोड़ा आलसी होते जा रहे हैं, देखते तो हैं, हमको पता है कि आप देख रहे हैं, कमेंट भी आपका देखते हैं, हमको समझ में आ जाता है अनलिस्टेड में, लेकिन आप टाइम पे नहीं देखते हैं ना, टाइम पे देखिएगा तो अच्छा रहेगा। हर दो, एक दो दिन में सब वीडियो को क्लियर करते रहिए। आप एक हफ्ता बाद एक ही बार बैठ के देखेंगे तो बहुत बर्डन बढ़ जाता है। खैर चलिए, इसमें यही सब पॉइंट बेसिकली बोला गया है, ये सब पॉइंट इसमें बताया गया है, ठीक। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, रेगुलेशन नंबर 123 का बी। एक सेकेंड यार, सेव नहीं होने से ही सब प्रॉब्लम है, बट कोई नहीं, पीपीटी बना लेंगे तो आपको सेंड करेंगे। 123 का बी क्या लिखा हुआ है इसको समझते हैं, ठीक है। इसमें लिखा हुआ है बेसिकली कि जो आपका रिटर्न साइड होता है ना, जो भी रिटर्न साइड है, हर रिटर्न साइड के 200 मीटर के अंदर का रेडियस को, कितना, 200 मीटर के अंदर रिटर्न, रिटर्न हवा रास्ते का, चाहे वो हॉलेज रास्ता हो, चाहे वो ट्रामिंग रास्ता हो, चाहे वो कन्वेयर रास्ता हो, जो नेचुरली गीला नहीं है, ऑब्वियस सी बात है नेचुरली गीला है तो हमको भगवान का वरदान है भैया, हमको कुछ करना नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर नेचुरली गीला नहीं है तो चाहे हॉलेज रास्ता हो, चाहे ट्रामिंग रास्ता हो, चाहे कन्वेयर रास्ता हो, अगर ये रिटर्न रास्ते में पड़ता है तो 200 मीटर के अंदर तक, 200 मीटर के अंदर तक हॉलेज रास्ता, ट्रामिंग रास्ता, कन्वेयर रास्ता, इसमें के लिए हम लोग अलग से एक डस्ट प्लान बनाएंगे। क्या बनाएंगे सर? डस्ट प्लान बनाएंगे। और डस्ट प्लान बनाने के लिए क्या करेंगे, हम 150 मीटर का एक सेक्शन ले लेंगे, ठीक। और इस 150 मीटर को हम तीन सेक्शन में बांटेंगे, A section, B section, C section. और पर्टिकुलर हर का दूरी ऑब्वियस सी बात है 50 मीटर होगा, तीन भाग में डिवाइड करेंगे तो 50-50 मीटर रखेंगे।
हम क्या बताएं एक बार फिर से समझिए। हमने कहा कि रिटर्न साइड में ही हम लोग एयर का डस्ट का सैंपल लेते हैं। डस्ट कंट्रोल का उपाय जब हम करते हैं तो जो लास्ट वाला सेक्शन है, मतलब जो लास्ट मेन रिटर्न रास्ता है, रिटर्न रास्ता के 200 मीटर के अंदर जहाँ पे हॉलेज चल रहा हो, ट्रामिंग हो या कन्वेयर हो, 200 मीटर के अंदर का हम लोग डस्ट प्लान बनाएंगे। पहला पॉइंट तो दिमाग में रखिएगा, कितना मीटर का अंदर का, 200 मीटर का, किसका, इंटेक का कि रिटर्न का, रिटर्न रास्ता का। 200 मीटर के अंदर का हम लोग क्या बनाएंगे, डस्ट प्लान बनाएंगे। अब डस्ट प्लान जब बनाएंगे तो उसको हम 150 मीटर का एक एक ले, लेते जाएंगे और उसको हम तीन सेक्शन में डिवाइड करेंगे, A B C, A section, B section, C section. इसको हम लोग जोन भी कहते हैं, A zone, B zone, C zone, ऐसे करके हम बांटेंगे। उसके बाद हम लोग उसमें डस्ट प्लान में दिखाएंगे, ठीक है। अब इसी बात है, इसका जो प्लान होगा वो रिप्रेजेंटेटिव फैक्टर दो हज़ार टू वन होगा, जो अभी हम थोड़ा देर पहले आपको बताए थे, ठीक है। अभी आपको दो टर्म समझने का ज़रूरत है। जब हम सैम्पलिंग लेते हैं, सैम्पलिंग करते हैं, तो सैम्पलिंग जिस जगह पे कर रहे हैं उस जगह पे या तो पानी का छिड़काव किया गया होगा या तो स्टोन डस्ट का छिड़काव किया होगा। पिछले प्रीवियस क्लास में बताया थी चीज़। अगर पानी का छिड़काव किया गया है तो इस कंडीशन में हम स्पॉट सैम्पलिंग करेंगे। क्या करेंगे, स्पॉट सैम्पलिंग करेंगे, ठीक है। और अगर स्टोन डस्ट का छिड़काव किया गया है तो इस कंडीशन में हम क्या करेंगे, इस कंडीशन में हम स्ट्रिप सैम्पलिंग करेंगे। Strip sampling, spot sampling, strip sampling क्या चीज़ है समझते हैं, ठीक है। इससे पहले इसको हम मिनिमाइज करते हैं क्योंकि वाइट पेज का हमको ज़रूरत है, तो यहाँ पे हमको फिर अगेन नोटबुक एम एस एक्सेल का इस्तेमाल करना पड़ेगा। अब आपको क्लियरली मेंशन दिख रहा होगा, ठीक है। <clears throat> स्पॉट सैम्पलिंग, स्ट्रिप सैम्पलिंग क्या होता है, पहले स्ट्रिप सैम्पलिंग समझते हैं, आसान है थोड़ा। स्ट्रिप सैम्पलिंग में हम क्या करते हैं, हर पाँच पाँच मीटर का इंटरवल पे, कितना मीटर पे, पाँच पाँच मीटर का इंटरवल पे, ठीक है, पाँच मीटर का इंटरवल पे हम क्या करते हैं, सैंपल लेते हैं और जो सैंपल लेते हैं वो दस सेंटीमीटर चौड़ा स्ट्रिप काटते हैं, ठीक है। कितना सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर चौड़ा स्ट्रिप काटेंगे। लंबाई कुछ भी हो सकता है डिपेंडिंग अपॉन टाइप, है ना। तो दस सेंटीमीटर चौड़ा स्ट्रिप लेते हैं, मतलब दस सेंटीमीटर चौड़ा गड्ढा करेंगे और उसमें से हम सैम्पलिंग ले लेंगे, रूप से, पिलर से, कहीं से भी ले लेंगे, पाँच पाँच मीटर का इंटरवल। इसको कहते हैं स्ट्रिप सैम्पलिंग। स्ट्रिप सैम्पलिंग इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें स्ट्रिप काट रहे हैं सर, है ना, इसीलिए इसको स्ट्रिप सैम्पलिंग कहते हैं। स्पॉट सैम्पलिंग क्या होता है, स्पॉट सैम्पलिंग में हम लोग जिग जैक मैटर में, मतलब स्पॉट मतलब एक बार इधर लिए तो एक बार इधर आ गए, फिर एक बार इधर लिए तो एक बार इधर आ गए, एक बार इधर लिए एक बार इधर आ गए, एक बार इधर लिए एक बार इधर आ गए, तो मतलब जिग जैक मोशन में कहीं से भी किधर से भी उठा सकते हैं, ठीक है, किधर से भी कहीं से भी उठा लेते हैं सैंपल और एक एक मीटर का इंटरवल पे लेते हैं। कितना मीटर का इंटरवल पे, एक एक मीटर का इंटरवल, ठीक है। तो spot sampling, strip sampling, I hope आप समझ गए होंगे, उसी के बारे में उसमें दिया हुआ है। सैम्पलिंग का दो मेथड होता है, आप अगर पानी का छिड़काव कर रहे हैं तो स्पॉट सैम्पलिंग करेंगे, अगर स्टोन डस्ट का छिड़काव कर रहे हैं तो स्ट्रिप सैम्पलिंग करेंगे, ठीक है। यहाँ पे स्ट्रिप सैम्पलिंग करेंगे।
अगर स्पॉट सैम्पलिंग कर रहे हैं तो एक मीटर इंटरवल पे आप सैंपल लेंगे। यहाँ पे स्ट्रिप सैम्पलिंग, स्पॉट सैम्पलिंग में कुछ नहीं दिया हुआ है मापदंड, है ना, इसीलिए इसको स्पॉट सैम्पलिंग कहते हैं। और स्ट्रिप सैम्पलिंग में पाँच पाँच मीटर का इंटरवल पे दस सेंटीमीटर चौड़ा स्ट्रिप लेंगे। ये है आपका पूरा पूरी पॉइंट। अब एक टर्म है कि सैम्पलिंग कौन करेगा भैया, तो सैम्पलिंग जो करेगा उसको कहेंगे सैम्पलिंग इंचार्ज। क्या कहेंगे उसको? सैम्पलिंग इंचार्ज कहेंगे, ठीक है। सैम्पलिंग इंचार्ज का क्या योग्यता होता है, तो देखो या तो वो मैनेजर सर्टिफिकेट वाला होगा, ठीक है, मैनेजर मतलब या तो एसएमसी होगा या एफएमसी होगा, फर्स्ट क्लास मैनेजर सर्टिफिकेट या सेकंड क्लास मैनेजर सर्टिफिकेट, ठीक है। या तो वो ऐसा आदमी होगा जो ओवरमैन सर्टिफिकेट लिया हो, ठीक, क्या लिया हो, ओवरमैन सर्टिफिकेट लिया हो, है ना। ये तो हो गया डीजीएमएस का योग्यता। इसके बाद क्वालिफिकेशन का अगर बात करेंगे तो माइनिंग में या तो डिग्री किया हो या तो डिप्लोमा किया हो, इसी को हम बना सकते हैं, ठीक। क्या बोले हम, माइनिंग सरदार ओवर, एक एग्जांपल लेके समझते हैं। मान लीजिए एक माइनिंग सरदार है, अगर वो बनना चाहता है सैम्पलिंग इंचार्ज, क्या बन सकता है? नहीं बन सकता है। मान लीजिए एक माइनिंग सरदार है जो डिप्लोमा किया हुआ है, क्या वो बन सकता है? नहीं बन सकता है। क्यों? क्योंकि उसको डिप्लोमा तो चाहिए लेकिन साथ ही साथ या तो ओवरमैन या मैनेजर का सर्टिफिकेट चाहिए, ठीक है। अब तीसरा ऑप्शन है, एक आदमी है जो डिप्लोमा किया, डिप्लोमा करने के बाद पीडीपीटी किया, ओवरमैन सर्टिफिकेट लिया और जॉब कर रहा है ओवरमैन के पोस्ट पे, क्या वो बन सकता है सैम्पलिंग इंचार्ज? जी बिल्कुल बन सकता है। और डिप्लोमा किया है प्लस ओवरमैन सर्टिफिकेट है, आराम से बन सकता है, एकदम बन सकता है, ठीक है। अगर कोई डिग्री किया हुआ है प्लस एसएमसी या एफएमसी का सर्टिफिकेट है तो वो आराम से कर सकता है, या फिर अगर कोई डिग्री किया हुआ है प्लस ओवरमैन का सर्टिफिकेट है वो आराम से बन सकता है। मतलब कहने का ये है कि डिग्री या डिप्लोमा तो होना चाहिए, साथ ही साथ स्टेचुअरी सर्टिफिकेट में एसएमसी, एफएमसी या ओवरमैन का सर्टिफिकेट होना चाहिए। ये दोनों में से दोनों रहेगा, मतलब डिग्री या डिग्री इनमें से कोई एक हो और इनमें से कोई एक होना चाहिए, तब जाके वो सैम्पलिंग इंचार्ज बन सकता है। चलिए ये पॉइंट आपका आई थिंक दिमाग में रहेगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ओके, रिकॉर्डिंग हो रहा है, ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। अगला है पॉइंट इसमें स्पॉट सैम्पलिंग। देखिए यहाँ पे पूरा पूरी जो मैंने बताया ये सब पूरा लिखा हुआ है, है ना। Application of stone dust, stone dust आखिर काम कैसे करता है इसको भी हम समझते हैं। तो देखो ऐसा है, मान के चलते हैं कि किसी माइंस में विस्फोट हो गया, ठीक, किसी माइंस में विस्फोट हो गया, ये रहा गैलरी, इधर से आग का लपट आ रहा है, ये क्या है सर? ये आग का लपट। अब जब आग का लपट आता है ना तो उसके आगे आगे कुछ हवा का वेव ट्रेवल करता है, गर्म हवा, गर्म हवा का झोंका ट्रेवल करेगा, ठीक। तो जब गर्म हवा का झोंका ट्रेवल करेगा और यहाँ पे हम एक बेंच जैसा बना देंगे और उस बेंच में हम क्या करेंगे, बहुत सारा डस्ट रख देंगे, डस्ट मतलब स्टोन डस्ट रख देंगे पाउडर फॉर्म में। तो क्या होगा, ये जो गर्म हवा का झोंका है ना, ये गर्म हवा का झोंका इस स्टोन डस्ट को बादल के रूप में उड़ा देगा, मतलब उड़ेगा तो पूरा बादल बादल जैसा हो जाएगा, क्लाउड बन जाएगा इसका स्टोन डस्ट का। तो ये जो क्लाउड होगा वो कुछ ऐसा छितरा जाएगा पूरा ऐसा।
अब जब आग इसमें से क्रॉस करना चाहेगा तो नहीं हो पाएगा क्रॉस, आग यहीं पे बुझ जाएगा। यही काम है स्टोन डस्ट बैरियर का, ठीक है। स्टोन डस्ट बैरियर का यही वाला काम है, ठीक। तो स्टोन डस्ट बैरियर के बारे में हल्का सा आपको हम आइडिया और दे देते हैं। देखिए स्टोन डस्ट बैरियर, ये रहा आपका एक अलमारी, ठीक है, इसमें बहुत सारे होते हैं सेल्फ, ठीक, इसको कहते हैं सेल्फ, है ना। या तो ऐसा हो सकता है, या तो ऐसा भी हो सकता है कि हम एक रखें यहाँ पे, एक रखें थोड़ा दूरी पे, एक रखें थोड़ा दूरी पे, ऐसे कर करके हम सब में स्टोन डस्ट का कुछ ना कुछ मात्रा रखते गए। जैसे पीला वाला जो है स्टोन डस्ट है, इसमें भी रखें स्टोन डस्ट, इसमें भी रखें स्टोन डस्ट। ये क्या है, ये मेरा पूरा गैलरी है। तो ऐसे भी हम रख सकते हैं, दोनों में से कोई भी कंडीशन में रख सकते हैं, बशर्ते कि लाइट और हैवी दोनों का हमको मापदंड पूरा करना पड़ेगा। कुछ पॉइंट हमें आपको समझा देते हैं। देखिए स्टोन डस्ट बैरियर जो होता है उसका एक फिक्स दूरी होता है, उसको आप जैसे तैसे नहीं रख सकते। फिक्स दूरी क्या है, वन थर्टी, एक सेकेंड, वन थर्टी फाइव मीटर से कम नहीं होना चाहिए, है ना, और थ्री सिक्सटी फाइव मीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, इसी के बीच होना चाहिए। जो स्टोन डस्ट बैरियर का बनाया जाएगा वो इसी के बीच में बनाया जाएगा। कम रहेगा तो क्या होगा, अगर मान लीजिए 125 मीटर है तो क्या होगा, तो हो सकता है कि आग उतना फैले ही नहीं कि उसमें से गरम-गरम हवा निकले और ये गरम हवा इस स्टोन डस्ट को उड़ा पाए, उतना मजबूत आग बने ही नहीं अगर 135 मीटर से कम पे हो तो। और 365 मीटर से ज़्यादा रहेगा तो क्या होगा, तब इतना ज़्यादा आग बन जाएगा, इतना ज़्यादा आग बन जाएगा कि फिर उसको बुझाना मुश्किल हो जाएगा स्टोन डस्ट बैरियर से। इसीलिए एक फिक्स दूरी है one six thirty five metre तो थ्री सिक्सटी फाइव मीटर के बीच में ही होना चाहिए, ठीक है। देखो स्टोन डस्ट बैरियर दो टाइप का होता है, है ना। Stone dust barrier, stone dust barrier दो टाइप का होता है। पहला होता है लाइट बैरियर, दूसरा होता है हैवी बैरियर, ठीक है। लाइट वाला को हम प्राइमरी कहते हैं और इसको हम लोग सेकेंडरी कहते हैं। डीजे देशमुख में प्राइमरी सेकेंडरी शब्द का इस्तेमाल किया गया है। जो प्राइमरी बैरियर होता है ना सर, उसमें एक हम मीटर का बात करें तो 30 किलो पर मीटर स्क्वायर के हिसाब से रखा जाता है। लेकिन अगर हम हैवी का बात करेंगे तो 60 किलो पर मीटर स्क्वायर रखा जाता है। मतलब कि तीस एक मीटर स्क्वायर, एक मीटर स्क्वायर मतलब ये एक मीटर इधर, एक मीटर इधर, एक मीटर इधर, एक मीटर इधर, मतलब कुल मिलाकर के ऐसा कोई जगह है तो उसमें हम इस पर्टिकुलर जगह में 30 किलो तक स्टोन डस्ट बैरियर रखेंगे तो उसको लाइट टाइप का कहेंगे, और हैवी टाइप का कहेंगे तो 60 किलोमीटर पर किलोग्राम, सॉरी 60 किलोग्राम पर मीटर स्क्वायर, किलोग्राम है 30 किलोग्राम पर मीटर स्क्वायर, 60 किलोग्राम पर मीटर स्क्वायर इतना रहेगा, ठीक है। चलिए इस पॉइंट को याद रहेगा। लाइट वाला में कितना रहता है 30 किलोग्राम पर मीटर स्क्वायर, हैवी वाला में कितना रहता है 60 किलोमीटर पर मीटर स्क्वायर, उसका दुगना रहता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं।
ओके, तो देखिए स्टोन डस्ट के बारे में जो मैंने बताया ये पूरा का पूरा वही सब कंडीशन दिया हुआ है, ठीक है। ये क्लाउड के रूप में होना चाहिए, ग्राइंडेबल होना चाहिए, मतलब पूरा फाइन पाउडर जैसा होना चाहिए। ऐसा पाउडर कि इसको हाथ में लेके फूकेंगे तो एकदम हवा में उड़ जाए, जैसा अबीर उड़ता है ना, अबीर गुलाल, बस बिल्कुल ऐसे ही उड़ जाए। नॉन इंजीरियस टू हेल्थ, अरे वाह वाह वाह, बड़ा ही अच्छा शब्द, बड़ा ही अच्छा शब्द, इसको हम समझाना चाहेंगे, मज़ेदार चीज़ है। आज नहीं तो कल आपको समझ में आएगा जब अगला चैप्टर पढ़ाएंगे, तो फिलहाल अभी हम समझा दे रहे हैं आपको। देखिए non injurious, non injurious to health, क्या कुछ ऐसे डस्ट होते हैं जो इंसान के शरीर में कुछ ऐसा अफेक्ट नहीं करते हैं? जी बिल्कुल होते हैं सर, बिल्कुल होते हैं। अगर लाइम स्टोन का गर्दा है ना तो ये एकदम खतरनाक नहीं है, शरीर में जाएगा तो कुछ इसका खास असर, असर नहीं होता है। जैसे आप ज़्यादा खाना खाते हैं पचा देते हैं, इसी तरह से लाइम स्टोन अगर आपका बॉडी में जाएगा तो आप पचा दीजिएगा। सेल चट्टान का पाउडर अगर जाता है तो आप आराम से पचा दीजिएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं है, कोई समस्या नहीं है, ठीक। इसके बाद कुछ मेटेलिक और भी फ्यूम्स होते हैं, कुछ मेटेलिक फ्यूम्स होते हैं जो नॉन फेरस फेरस कैटेगरी में नहीं आते हैं, तो वो सब क्या है, वो सब आपका नॉन इंजीरियस टू हेल्थ है, ठीक है। ये सब में आपका शरीर में कोई असर नहीं होगा, है ना। तो यही बोला गया है कि भैया अगर स्टोन डस्ट बैरियर हम बना रहे हैं, स्टोन डस्ट बैरियर, हम ऐसा स्टोन डस्ट लेंगे जिसमें सिलिका ना हो, है ना, कोल डस्ट ना हो, कुछ ऐसा ना हो जो इंसान के शरीर को डैमेज करे। तो ऐसा जनरली ला तो हम लोग लाइमस्टोन या सेल या इन चीज़ों का ही इस्तेमाल करते हैं। तो लाइमस्टोन जिसको हम लोग चूना पत्थर भी कहते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट भी कहते हैं, जनरली उसका इस्तेमाल करना ज़्यादा सेफ रहता है। लाइमस्टोन का अगर इस्तेमाल करें लाइमस्टोन पाउडर का तो बड़ा ही सेफ रहता है। वाइट वाइट टाइप का पाउडर रहेगा, आसानी से आपको दिख जाएगा, है ना। तो इसमें बहुत सारा फ़ायदा भी है। लाइमस्टोन अगर पूरी पूरी वाइट है तो बढ़िया है, अगर ग्रे हो गया है लाइमस्टोन तो समझ जाएंगे कि लाइमस्टोन अब कोई काम का नहीं रहा, है ना। ग्रे नहीं होना चाहिए, वो स्टोन डस्ट बैरियर कभी भी ग्रे नहीं होना चाहिए। अगर वाइट कलर है तो ग्रे कभी नहीं होना चाहिए, है ना। चलिए, तो बाकी प्रीवियस क्लास में बताए थे कि अगर मान लीजिए ढेका ढेका हो जाता है तो फिर हम लोग क्या करते हैं, उसको धूप में ले जाकर सुखाते हैं, उसका मॉइस्चर कंटेंट वेपराइजेशन से उड़ जाता है, उसके बाद उसको हम ग्राइंड करते हैं, फिर माइंस में यूज़ करते हैं। लेकिन अगर कलर चेंज हो गया, वाइट था ग्रे हो गया, तो फिर कोई उपाय नहीं, उसको बोरा में भरिए और रोबस्ट स्टॉपिंग या कुछ दूसरा जगह यूज़ कीजिए, ठीक है। चलिए, पॉइंट दिमाग में आया तो समझा दिया आपको। हाँ। तो वो बोला गया कि भैया नॉन इंजीरियस टाइप का हम इस्तेमाल करेंगे। सिलिका तो भाई एकदम अवॉइड करेंगे, सिलिका बड़ा खतरनाक चीज़ है। वाइट कलर होना चाहिए, ठीक है, ज़्यादा अच्छा रहेगा। जैसे सेल है, लाइमस्टोन है, जिप्सम है, इसको जनरली हम लोग रिकमेंड करते हैं, जो हम आपको बताएं अभी थोड़ा देर पहले, ठीक है, है ना।
बाकी बोला गया है सौ में से कम होना चाहिए। अगर हम स्टोन डस्ट का बात करेंगे तो स्टोन डस्ट का साइज क्या होता है, सौ मेश से कम होना चाहिए, सौ मेश एंड लोअर होना चाहिए इसका साइज। पार्टिकल का साइज होता है सौ मेश एंड कम, याद रखिएगा स्टोन डस्ट का पार्टिकल का साइज सौ मेश या उससे कम होना चाहिए। स्टोन डस्ट के पार्टिकल का साइज सौ मेश या उससे कम होना चाहिए। स्टोन डस्ट के पार्टिकल का साइज सौ मेश या उससे कम होना चाहिए। बार बार बोलिएगा याद हो जाएगा, मन में बोलते रहिएगा याद हो जाएगा, ठीक है। चलिए, लेकिन क्या हम ऐसा कर सकते हैं कि हम स्टोन डस्ट का छिड़काव किए, सेकेंड, स्टोन डस्ट का छिड़काव किए और इसके बाद हम इसमें पानी डाल दिए तो मेरा गुड़ गोबर हो जाएगा ना सर, सब गुड़ गोबर हो जाएगा। या तो हम पानी का छिड़काव करेंगे किसी जगह, या तो हम स्टोन डस्ट का छिड़काव करेंगे। दोनों एक साथ नहीं करना है, दोनों एक साथ करेंगे सब मेहनत पानी मिल जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए दोनों को एक साथ हम नहीं कर सकते, है ना। एक स्प्रेयर है, स्प्रेयर, एक स्प्रेयर है, मिस्ट स्प्रेयर, है ना। बाकी कल एक तेल का नाम आपको बताए थे, अगर आप देख रहे हैं तो कमेंट में बताइएगा, हम आपको देखते हैं चैट में। एक तेल का, एक ऑयल का नाम बताए थे जिसको पानी में मिला के अगर आप छींट दीजिएगा तो वो बहुत दिन तक नमी नमी रहेगा उसमें, है ना। उसको आप बार बार पानी का छिड़काव करना नहीं पड़ेगा, बहुत दिन तक वो गीला ज़मीन में चिपका रहेगा। उस तेल का नाम बताइए, बहुत ही कॉमन है, बहुत ज़्यादा रिकमेंड किया जाता है, बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। उस तेल एक पर्टिकुलर कंपनी है जिसका हम नाम पूछे थे, उस तेल का नाम आप बताइएगा, ठीक है। चलिए ओके, स्टोन डस्टिंग जो है वो वेट गीला नहीं होना चाहिए। रेगुलर इंटरवल पे इसका जांच किया जाता है लगभग एक हफ्ता में। एक हफ्ता में एक कॉम्पिटेंट पर्सन आता है और स्टोन डस्ट का जांच करता है। जांच कैसे करता है? हाथ में लेके उड़ा के देखेगा, फूक के उड़ जा रहा है तो बढ़िया है, नहीं उड़ा तो ठीक नहीं, ढेका उका हो गया धूप में सुखाएगा, ये सब करेगा, जो बता दिया आपको, है ना। चलिए ठीक, बोला गया है कि अगर ड्राइंग इफेक्ट को रिड्यूस कर सकता है, अगर मेन होल है, ये सब चीज़ है, कन्वेयर है, एक जगह मैक्सिमम वेलोसिटी ऐसा ऐसा है, तो इससे क्या होता है थोड़ा सा उड़ भी जाता है इसके, ये सब है, है ना। तो सबसे इसीलिए हम लोग को दूरी पे रखना पड़ता है। इसका दूरी कुल मिला करके 135 से लेकर के 365 जो हम आपको बताएं वही वाला इसमें दिया हुआ है, ठीक है। बाकी अब देखिएगा स्टोन डस्ट बैरियर का यहाँ पे फोटो दिया हुआ है, तो आदमी लोग को लगता है कि उल्टा फोटो दे दिया है, ये ज़मीन है या ये आसमान, ऐसा नहीं है भाई साहब। स्टोन डस्ट बैरियर ज़रूरी नहीं है कि खाली ऐसे अलमारी जैसा सीधा सीधा बनता है, एकदम ऐसे ऐसे रहेगा और इसके बाद ऊपर ऊपर में हम इसमें डाल दिए कुछ स्टोन डस्ट, इसमें डाल दिए, ऊपर में डाल दिए, इसमें डाल दिए, ऐसे कर करके रख दिए, तो ऐसा नहीं है, ऐसा ज़रूरी नहीं है, ऐसा हो सकता है, ऐसा ज़रूरी नहीं है, ठीक है। एक गैलरी है, एक बेंच जैसा बना दिए हैं, ठीक है, उसमें हम बीच बीच में पटरा रखते गए हैं थोड़ा थोड़ा दूरी पे। ये ज़मीन पे है, ठीक है, ये क्या है, ये ज़मीन है, ज़मीन, ये ज़मीन है सर, है ना। इसके बाद जो पटरा रखे हैं उस पर अब हम स्टोन डस्ट लादते गए, इधर रखें स्टोन डस्ट, इधर रखें स्टोन डस्ट, इधर रखें स्टोन डस्ट, आगे बढ़ा था तो इस पर रखें स्टोन डस्ट, ऐसे कर करके रखेंगे। तो दोनों टाइप का हो सकता है, ऐसा ज़रूरी नहीं है, है ना, दोनों टाइप का हो सकता है। देखिए पहले ये सब इस्तेमाल किया जाता था, तो आजकल अलमारी वाला बनाते हैं, लेकिन पहले ऐसा इस्तेमाल होता था, एक लंबा टाइम तक इस्तेमाल हुआ था, ठीक है। चलिए बाकी हम आपको इसके बारे में बता ही चुके हैं, दो टाइप का होता है, लाइट हैवी, है ना, ठीक है। चलिए एक यहाँ पे पॉइंट लिखा हुआ है कि इट मे आल्सो फेल, ये फेल हो सकता है अगर हम 40 से 60 मीटर के बीच में रखें, फेस से अगर 40 से 60 मीटर के बीच में रखें तो ये फेल हो सकता है। तो जो हम आपको बताएँ दूरी 135 से लेकर के 365, इसी के बीच में आपको रखना है, इससे कम दूरी पे रखेंगे तो आपका फेल हो जाएगा, चाहे आप कितना भी दूरी पे क्यों ना रखिए। वो एक एग्जाम्पल है, प्रैक्टिकल अनुभव करके देखा गया है, ठीक है, है ना। ओके, कुछ कुछ और भी पॉइंट था, एक, एक आध पॉइंट था, हम समझा देते हैं आपको। देखिए स्टोन डस्ट बैरियर जब कभी बनाया जाता है ना तो पहले ज़मीन को रिजिड बनाया जाता है। रिजिड का मतलब या तो कड़ा चट्टान देखेगा उसके ऊपर रखेंगे, या हम क्या करेंगे उसको गड्ढा कर करके हम लोग जैसे घर बनाते हैं ना पिलर में, उसी तरह से गड्ढा करके बना सकते हैं, या फिर हम क्या कर सकते हैं, या फिर हम ढलाई कर सकते हैं, इसको मजबूती से ढलाई करने के बाद इस पर हम बना सकते हैं। मतलब ज़मीन जो है वो मेरा रिजिड फाउंडेशन होना चाहिए। रिजिड नहीं होगा तो क्या होगा, थोड़ा सा धंस सकता है, गिर सकता है, उलट सकता है, पानी आने लगेगा तो बह सकता है। तो ये सब सिचुएशन होते हैं, इसीलिए हमको रिजिड बनाना पड़ता है। बाकी जो हम आपको बताएँ, देखिए लाइट टाइप का बोला गया, प्राइमरी फर्स्ट बैरियर भी कहते हैं इसको, हैवी टाइप का सेकेंडरी या सेकेंड बैरियर भी कहते हैं इसको, लाइट और हैवी टाइप का इसमें पूरा पूरी डिटेल दिया हुआ है जो हम आपको बता रहे थे। चलिए बाकी यहाँ पे एक एग्जांपल दिया हुआ है कि अगर लाइट बैरियर इस्तेमाल कर रहे हैं आप, रोडवे का साइज अगर three metre into three metre है तो आपको ग्यारह सेल्फ का ज़रूरत पड़ता है। लेकिन आपका गैलरी का साइज एकदम ज़रूरी नहीं कि ये है, ये एक डायमेंशन दिया हुआ, एक लेआउट है सर। ये क्या है, लेआउट है। लेआउट को कभी भी याद करने का कोशिश मत कीजिएगा, लेआउट आपका समझने के लिए होता है। जैसे अगर हम बोलेंगे कि वो जो माइंस है ना, वो माइंस में जो एस डी एल है वो 550 वोल्ट पे काम चलता है, तो इसका मतलब ये नहीं कि जो एस डी एल है पूरा दुनिया में सब 550 वोल्ट पे चलता है, ठीक है, वो एक लेआउट है। तो इसी तरह से यहाँ पे एक लेआउट दिया हुआ है कि अगर एक cross sectional area three metre into three metre का है तो उस कंडीशन में 11 सेल्फ का कम से कम जरूरत पड़ता है अगर लाइट बैरियर का इस्तेमाल करें। सब का सब 100-100 किलो का आपका पूरा साइज का होता है टोटल मिला के ईच बैरियर का। बैरियर और प्लैंक समझते हैं, बैरियर क्या है समझते हैं, ठीक है। लाइट बैरियर का मतलब एक पूरा पूरी जो खांचा आप देखे थे ना पूरा पूरी, इसको बोलेंगे पूरा पूरी बैरियर, ठीक। और अगर आप ऐसे बेंच बना रहे हैं तो आप इसमें भी जो तीन ठो रखें, चार ठो रखें, ये सब है बैरियर। तो सब मिला करके सौ किलो, एक पर्टिकुलर के बारे में बात नहीं कर रहे, एक पर्टिकुलर तीस किलो था, ठीक है ना। ये वाला पूरा है तो पूरा मिला करके सौ किलो है ना, ठीक, समझ गए आप। चलिए बैरियर सेल्फ। देखो सेल्फ का मतलब होता है एक पर्टिकुलर, जैसे मान लीजिए अलमारी जैसा आप बनाए ना, तीन ठो इसमें है, तो इसको जो ये वाला में हम रखे हैं इसको बी वाला कहिए, तो ये एक सेल्फ है, लेकिन ये पूरा को मिला देंगे तो ये एक बैरियर है, ठीक है। एक सेल्फ हो गया एक ठो, और बैरियर समझ गए आप, आप समझदार हैं। बाकी इसमें भी देखिए, अगर मान लीजिए ऐसे बेंच बना बना के आप रखे हैं, ठीक है, इसके में एक बेंच बना के, दूसरा बेंच बना के, तीसरा बेंच बना के रखे, तो ये इस पर्टिकुलर को आप क्या कहेंगे, इसको कहेंगे सेल्फ है। और ये जो पूरा का बात करेंगे, पूरा का, तो ये कहलाएगा एक बैरियर। क्या कहलाएगा, एक बैरियर कहलाएगा, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे बैरियर के बारे में बोला गया है कि भैया अगर एक बैरियर है और तुम्हारा लो टाइप का है तो 100 किलो स्टोन डस्ट हम लोग पूरा पूरी रखते हैं, ठीक है। और अगर हैवी वाला का बात करेंगे तो हैवी वाला में 200 किलो तक हम लोग रखते हैं। सोलह या आठ लाइटली का भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं, आठ गो लाइटली सेल्फ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कुल मिला करके 200 किलो रखते हैं। तो यहाँ पे बोलते हैं लाइट अगर है तो 100 किलो, हैवी है तो 200 किलो, लाइट वाला है तो 30 किलो पर मीटर स्क्वायर, हैवी वाला है तो 60 किलो पर मीटर स्क्वायर। ये सब कुछ डाटा है जो आपको ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। ये 100 किलो क्या है, पूरा पूरी बैरियर का है, ये क्या है, पूरा पूरी बैरियर का, और ये एक पर मीटर स्क्वायर के बारे में दिया गया है। तो ये सब थोड़ा सा पॉइंट को नोट कीजिएगा, ध्यान रखिएगा। बाकी पीपीटी तो आएगा उसमें सब लिखा रहेगा, अभी बस समझिए ना, किताब उताब रखिए साथ में, थोड़ा सा किताब को भी रीडिंग डालिए यार, बाकी हम पीपीटी तो बना के भेजेंगे ही, है ना। चलिए, लोकेशन ऑफ स्टोन डस्ट जो मैंने कहा कि पूरा पूरी यही है, पूरा डाटा यही वाला मिलता है ना। रेगुलेशन का डाटा आपको फॉलो करना है थोड़ा सा यहाँ पे, है ना, पुराना डाटा हल्का फुल्का है इसमें। चलिए, बाकी यहाँ पे लॉन्ग वॉल के बारे में दिया हुआ है, कहा गया है कि लॉन्ग वॉल वर्किंग अगर है तो इस टाइप का बैरियर हम इंस्टॉल कर सकते हैं। लॉन्ग वॉल गेट है या कन्वेयर है तो उससे 50 से 120 मीटर का दूरी नियरेस्ट पॉइंट होना चाहिए, ठीक है। सेकेंडरी बैरियर है तो 200 से 350 मीटर होना चाहिए। तो लॉन्ग वॉल में थोड़ा सा यहाँ अलग से पॉइंट आ जाता है, ठीक है। बीएनपी मेथड में वो वाला फॉलो होता है 135 से 365 वाला, ठीक है। लेकिन अगर लॉन्ग वॉल है तो यहाँ पे 50 से 120 मीटर हो जाएगा लाइट के लिए, और 200 से 350 मीटर हो जाएगा हैवी के लिए। ये सब मिल जाएगा आपको डाटा, एक बार में याद नहीं होता है सबका, बस कॉन्सेप्ट को समझिएगा। लॉन्ग वॉल के लिए मतलब अलग है, लॉन्ग वॉल के लिए अगर हम बैरियर लगा रहे हैं तो बैरियर का जो दूरी है वो थोड़ा सा अलग हो जाता है, लेकिन बोर्ड एंड पिलर मेथड के लिए लगा रहे हैं तो वो थोड़ा सा अलग हो जाता है, ठीक। अगर हम शाफ्ट का बात करें, शाफ्ट का कंडीशन है, तो शाफ्ट अगर बन रहा है तो बेसिकली अगर शाफ्ट का बात करें तो 100 से 150 मीटर होता है लैंडिंग जहाँ पे हम उतर रहे हैं तो, और मिडिल रोडवे में 200 मीटर के आसपास, मतलब 100 से 150 मीटर शाफ्ट वाला के केस में, ठीक है। तो ये सबको एक बार दोबारा देखिएगा ना तो आपका याद हो जाएगा। देखिए किताब में लिखा लिखा हुआ है, अंडरलाइन भी करके रखे हैं हम, तो ये सब मेंटेनेंस ऑफ बैरियर, ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे क्योंकि आज टेक्निकल चीज़ ज़्यादा पढ़ा है तो कहीं आपको दिक्कत ना हो जाए। चलिए मेंटेनेंस के बारे में आपको समझा देते हैं, है ना। बाकी ये चैप्टर तो अरे वाह तो ख़त्म हो गया, तो ज़्यादा बचा ही नहीं है। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। तो अगला क्लास में एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, दो तीन पॉइंट कुछ बचा हुआ है उसको हम रहने देते हैं। अगला क्लास में हम एक नया चैप्टर का शुरुआत करेंगे। चैप्टर अभी बहुत जल्दी जल्दी उड़ रहा है, दो तीन क्लास में ख़त्म हो रहा है, तो हम स्पीड नहीं पढ़ा रहे हैं, पढ़ा वही रफ्तार से रहे हैं। लेकिन जो हमने कहा था ना आपको कि आप अगर थोड़ा सा एक बार गौर कीजिएगा, एक बार पढ़िएगा तब ना समझ में आएगा। अगर वॉल्यूम टू निकाल के कभी एक बार पढ़िएगा, ठीक है, हम जो कह रहे हैं उसको रिलेट कर पाइएगा। वॉल्यूम टू में एक चीज़ है जो बेसिक लेवल का है, कुछ चीज़ है जो इंटरमीडिएट लेवल का है, और कुछ चीज़ है जो एडवांस लेवल का है, ठीक। बेसिक लेवल पे हम बहुत ही अच्छे से पढ़ाएं, इंटरमीडिएट लेवल को भी अच्छे से पढ़ाएं, एडवांस लेवल में भी कुछ चैप्टर थे अच्छे को पढ़ाए। एडवांस लेवल के कुछ चैप्टर थे जिसमें मुझे बहुत ज़्यादा समय देना पड़ा, जैसे पंखा था, फैन लॉ था, आर्टिफिस था, बहुत सारा ऐसा ऐसा टीम टर्म था, इंस्ट्रूमेंट था, ये सब पे मुझे बहुत ज़्यादा टाइम देना पड़ा, काफ़ी टाइम देना पड़ा, क्योंकि वो एडवांस लेवल का था सर, उसको समझने में टाइम चाहिए होता है। इंटरमीडिएट लेवल में थोड़ा सा कम समय दिए हम, और बेसिक लेवल में एकदम समय नहीं दिए, क्योंकि ये सब समझने का चीज़ है, हल्का फुल्का डाटा रटना, बाकी पढ़ते जाना। तो अभी हम जो चैप्टर पढ़ा रहे हैं वो सब बेसिक लेवल का चैप्टर है, इसीलिए आपका सिलेबस जल्दी खत्म हो रहा है, ठीक है। तो जल्दी हम पढ़ा रहे हैं या बहुत ज़्यादा आपको नहीं दे रहे हैं, दे उतना ही रहे हैं जितना आपको ज़रूरत है, ठीक है। तो आई होप ये आपका काम का होगा, ठीक है। चलिए आज इतना ही रखते हैं, आप सबसे अगला क्लास में मुलाकात होगा। और पीपीटी का एकदम चिंता मत कीजिए, आप लोग अपने से पढ़ते रहिए, हम पीपीटी धीरे धीरे भेज देंगे, हमको समय लगेगा थोड़ा, है ना, नौकरी चाकरी है, गरीब आदमी है, पचास गो काम है, तो क्या कर सकते हैं, तो लेकिन बना के आपको हम भेजते रहेंगे, आप उसका चिंता मत कीजिएगा, ठीक है। चलिए आज इतना ही रखते हैं, अगले क्लास में एक नया चैप्टर की तरफ शुरू करेंगे, इसको ख़त्म भी करेंगे, एक नया चैप्टर कूदेंगे, है ना। इसके बाद वाला चैप्टर शायद रेस्क्यू है जी, बड़ा बड़ा मज़ेदार चैप्टर है, उसमें थोड़ा सा समय लगेगा हल्का। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक सबको जय हिंद। जो फी नहीं दिए हैं यार, फी नहीं दिए हैं उसको बता देते हैं, फ़ी क्लियर कर दीजिए, बार बार बोलना पड़ रहा है, है ना, गरीब आदमी ऐसा मत कीजिए, फ़ी क्लियर कर दीजिए, हम आपको फ़ोन पे नंबर मैसेज कर देंगे या गूगल पे नंबर, आप फ़ी क्लियर कर दीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक सबको जय हिंद।